Hello friends, welcome back to my channel IMPROVEENGLISHWITHPURI. और आज का लेसन बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है, क्योंकि इस लेसन में हम सीखेंगे कि अगर आपको कोई family के बारे में पूछे तो आप उसे english में कैसे बता सकते हैं। हम इसमें family साइज, सिबलिंग रिलेशनशिप के बारे में बात करेंगे। Without any delay let's get started the video. First of all आपको अपना family साइज़ पता होना चाहिए कि आप किस family से बिलोंग करते हैं। तो अगर आप बिग family से करते हैं जहाँ पर आप जॉइंट family में रहते हैं या फिर स्मॉल family में, तो आप बोल सकते हैं I come from big family, I come from big family. और अगर आप छोटी में रहते हैं तो आप बोल सकते हैं I come from small family. Next is, अगर आपको बोलना है कि आपके कितने भाई बहन हैं तो आप बोल सकते हो, और आप कौन से नंबर पे आते हो तो आपको पता चल जाएगा। आप बोल सकते हैं I am one of five siblings, यानी मैं पांच भाई बहनों में से एक हूँ। तो इसका मतलब सामने वाले को पता चल गया कि आप पांच भाई बहन हो, या फिर जितने बोल सकते हो I have one of two siblings, I have one of three siblings, whatever your siblings are. There are five of us in my family. पहले लोग ऐसे बोलते थे we are five in, there are five members in my family, लेकिन अब आप बोलेंगे there are five of us in my family, यानी हम family में पांच लोग हैं। जितने भी हो सकते हैं आप उतना काउंट यहाँ पर कर सकते हैं। There are five of us in my family. Next is I live in extended family. Extended family का मतलब होता है जॉइंट family बोल सकते हैं आप। I live in joint family और एक्सटेंडेड family भी हो सकता है। और next is I live in nuclear family. Nuclear family का मतलब होता है सिंगल, जहाँ पर मॉम डैड एंड आपके सिबलिंग्स होते हैं, उसे न्यूक्लियर family बोलते हैं। तो I live in extended family और I live in nuclear family. आप बोल सकते हैं माय ब्रदर और sister and I are like two peas in a pod. Two peas होते हैं, अपने मटर देखी होगी, मटर को जो उसका शेल होता है उसके साथ उसे पॉड बोलते हैं, जिसमें मटर रखी हुई होती है। तो आप बोल सकते हैं कि मैं और मेरे भाई ऐसे हैं जैसे कि एक मटर के अंदर हम दो बीज हैं, यानी हम बहुत सिमिलर नहीं हैं, बट हम एक जैसे लगते हैं लेकिन सिमिलर नहीं हैं। तो आप बोल सकते हैं my brother and I are like two peas in a pod. Next आपसे कोई पूछे कि क्यों आप ऐसे क्यों हो, तो आप बता सकते हैं समटाइम्स वी फेल आउट, यानी कभी-कभी हम झगड़ा करते हैं, बट then we make up, लेकिन बाद में हम मान जाते हैं। Sometimes we fell out but then we make up.